Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल में। दोस्तों, जब तक हम इस फील्ड में नहीं आए थे ना, मतलब legal फील्ड में नहीं आए थे, तो हम हस्बैंड वाइफ के जोक पढ़ते थे, बड़ी हंसी आती थी और हम ये समझते थे कि ये सिर्फ जोक है। बाद में हमको पता चला यार वो जो हम पढ़ते थे वो सिर्फ जोक नहीं है। अभी बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि सर मैं ऑफिस से आता हूँ, मैं खाना नहीं खा पाता हूँ, इतना टॉर्चर हो जाता है। अभी एक केस मेरे पास आया था जिसमें मैंने म्यूचुअल डाइवोर्स कराया। उसके अंदर क्या था, लड़का बोलता था सर मैं रात को सो ही नहीं पाता, लेट आता हूँ काम से, वो रात को एक एक दो दो बजे चिल्लाती है, सुबह मेरे को फिर से काम पे जाना होता है, मैं कैसे करूँ, पूरे दिन मेरे सर में दर्द रहता है, समझा समझा के परेशान हो गया, खाना मेरे लिए नहीं बनाती है, मेरे को तीनों टाइम बाहर से खाना मंगा करके खाना पड़ता है, मेरा पेट खराब हो रहा है मसाले वाला खाना खा खा करके, मैं करूँ क्या। और अभी एक डेढ़ साल केवल शादी को हुआ है। फाइनली खैर उसकी किस्मत अच्छी थी कि वो बाहर आ गया, ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं हुई, म्यूचुअल डाइवोर्स हो गया आसानी से। लेकिन ऐसा पति जाए कहाँ, घर पे जाए, माँ और पत्नी के आपस में लगी पड़ी है। पत्नी को समझाने की कोशिश करता है तो वो बोलती है जा जाके अपनी माँ की गोद में बैठ जा, और माँ को समझाने की कोशिश करता है तो वो कहती है जा इसके पल्लू से बन जा। बेचारा जाए कहाँ। अब देखिए आदमी की कितनी बुरी स्थिति है, बेचारा पिस करके रह गया है। और बाद में जब मुकदमे होते हैं तो भी मेन जो एक्यूज्ड होता है वो वही होता है, बाकी सब तो चलो इधर उधर के होते हैं, उनके नाम भी हट जाते हैं, बाद में उनका एक्विटल भी हो जाता है, सब हो जाता है, लेकिन मेन एक्यूज्ड हस्बैंड। पत्नी को बहुत अच्छे से पता होता है कि पति की कमजोरी क्या है, वो उसको वही हिट करती है। जहां वो देखती है कि पति इमोशनल है, वहां जब भी उसको अपनी जिद बनवानी होती है वो ये कहती है कि मैं खुद को कुछ कर लूंगी वरना मेरी बात को मानो। उस बेचारे को माननी पड़ती है क्योंकि डरता है अगर कुछ कर लिया तो सबके सब फंस जाएंगे। कुछ मामलों में कहती है मेरी बात मानो वरना मैं घर छोड़ के चली जाऊंगी। पति को उसकी बात माननी पड़ती है, बेचारे के पास कोई चारा नहीं होता, चली गई तो परेशानी हो जाएगी। अब वो करे क्या, बात माने तो प्रॉब्लम, क्योंकि देखिए हर बार किसी की बात सही तो हो नहीं सकती, कई बार कुछ चीज़ें होती हैं जो प्रैक्टिकल नहीं होती। अभी एक मामले में था जब पत्नी कहती थी मेरे को यहाँ घुमाने लेके चल, यहाँ घुमाने लेके चल, यहाँ घुमाने, बहुत बार लेके भी गया, ऐसा नहीं कि लेके नहीं गया, बट आदमी काम भी तो करेगा या घुमाते ही रहेगा। IT professional है यार, छुट्टी नहीं मिलती, पूरा पूरा दिन बैठना पड़ता है। अभी ऐसे करेंगे तो निकाल देंगे काम वाले, फिर क्या करेंगे, कहाँ से खाएंगे, कहाँ से कमाएंगे। लेकिन सामने वाले को कुछ नहीं सोचना, उसको अपनी जिद पूरी करवानी है, और जिस दिन जिद पूरी नहीं हुई उस दिन उसने घर छोड़ के चला जाना है, परेशान कर देना है। आदमी के पास रास्ता शेष क्या है। तो दोस्तों इसलिए मैं आपको एक एडवाइस करना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने शादी अभी तक नहीं करी या आप लोगों की शादी नहीं हुई तो, तो बहुत बढ़िया स्टेट में आप आज के समय पे हैं। लेकिन अगर शादी हो चुकी है भाई तो मैं क्या बोलूँ, बस मेरे पास वर्ड्स नहीं है आपको बोलने के लिए, क्योंकि आप एक बहुत घोर समस्या में फंसने वाले हो, लैंड करने वाले हो।
आज के समय शायद दस परसेंट शादियां ही ऐसी होंगी जो सक्सेसफुल होंगी, नाइन्टी परसेंट सक्सेसफुल नहीं है। इवन अगर कोई मुझे शादी का कार्ड देता है, मेरा दिल रो रहा होता है, लेकिन मैं ऊपर से उसको कॉन्ग्रेचुलेशन बोल रहा होता हूँ। अब मैं क्या करूँ, कैसे उसे अपनी भावनाएं समझाऊं? सच्चाई बताऊंगा तो उसको बुरा लगेगा, तो सच्चाई मैं उसको फिर बाद में बताता हूँ जब वो मेरे को कॉल करता है। और एक्चुअल में बताने की जरूरत भी नहीं पड़ती, बता तो फिर वो रहा होता है, हम तो सुन रहे होते हैं। तो इसलिए यदि आप इस बात से दुखी हो कि अभी आपकी मैरिज नहीं हो रही है, तो भाई ये दुखी होने का कोई कारण नहीं है। शायद हो सकता है आपने पिछले जन्म में कुछ अच्छे कर्म किए हों इसलिए ऐसा हो रहा है। लेकिन दोस्तों ये बात अगर आप उस बंदे को समझाओगे ना जिसकी अभी शादी नहीं हो, कभी नहीं मानेगा, कहेगा ना ना ना, करनी है करनी है करनी है, बस कर ले। उसके बाद तो हमने दो दो दिन एक एक दिन के बाद भी केस होते हुए देखे, एक एक दिन के बाद भी लोगों को अपने घर छोड़ करके भागते हुए देखा है अपने बचाव के लिए। पता नहीं कब व्यवस्था में सुधार होगा, कुछ ऐसा नजर नहीं आता कि कोई सुधार होने वाला है। अभी जब देखिए हमें पता ही नहीं कि सुधार होगा कैसे, कब होगा कब नहीं होगा, लेकिन तब तक क्या करें? जो लोग अभी इस सिनेरियो में फंस रहे हैं उनको कैसे बाहर निकालें? फिर बाहर निकालने के लिए फाइट करना पड़ता है। फाइट आदमी मैंने देखा आज के समय पे करना नहीं चाहता, मैक्सिमम लोग फाइट नहीं करना चाहते, वो गिव अप करते हैं और फिर आगे फिर कभी दोबारा ऐसे ही फंसते हैं, फिर गिव अप करते हैं। कितनी बार गिव अप करोगे? एक बार आपको आना पड़ेगा सामने। अगर आप सामने आओगे, सही तरीके से चलोगे तो एक ट्रेंड सेट होगा। आज के समय क्यों ट्रेंड सेट हो गया? जब आप महिला सेल में जाते हो कहते हैं कि नहीं हम तो F I R दर्ज करेंगे अगर लड़की कहेगी तो, आपके एविडेंस की कोई कदर नहीं है। क्यों ट्रेंड सेट हो गया कि लड़के का नाम हट नहीं सकता? क्यों ट्रेंड सेट हो गया कि अगर वाइफ है तो उसके खिलाफ F I R दर्ज नहीं होगी? क्योंकि उन्होंने ट्रेंड सेट करा, इतने मुकदमे कर दिए इस प्रकार के। इसी तरह से आपको भी ट्रेंड सेट करना पड़ेगा कि लड़की अगर झूठा मुकदमा दर्ज कराएगी तो उसके ऊपर भी मुकदमे दर्ज होंगे, उसको भी परेशानी का सामना करना पड़ेगा, उसको भी दूसरे प्लेस पे दौड़ना पड़ेगा। जिस दिन आपने ट्रेंड सेट कर दिया ना, आप देखना हर एक झूठा मुकदमा करने वाला पहले कंसल्टेशन लेगा कि मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और उसके बाद भी डरेगा झूठे मुकदमे करने से। तो आप करके देखिए, बढ़ के देखिए आगे, रिजल्ट मिलते हैं। केवल एफर्ट्स होते हैं, जितना एफर्ट आप अपने बचाव पे लगाते हो इतना एफर्ट उन सामने वालों को सबक सिखाने के लिए लगाओ, तब जा करके आपको इसका बेनिफिट मिलेगा और ये जो समस्या है ये जड़ से खत्म होगी। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.